दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि काजू कतली कैसे बनती है आप बजार से काजू कतली किसी वित्यों के मोके पर लेते होंगे बड़े चाव सिखाते होंगे काजू कत्री के बनाते हैं, मैंने खुद काम किया हुआ है, काजू कत्री के लिए जो बजार के कमपनीज हैं, भड़ाई से बनाने वाली, वो मार्किट से 6 आठ टिकड़ों में काजू के पीस लेते हैं, आठ पीस का काजू का एक टुकड़े के आठ पीस होए होते हैं, और अच्छी तरह कीड़े खाये होए होते हैं, उनको जन्त लगे होते हैं, वो बजार से सस्ते भाव में ले लेते हैं, और उनसे आपको बरफी काजू कत्री बना के आपको खिलाते हैं, आपने क्या करना है, बजार का बंजी। काजू गदली बिल्कुनी नहीं, आप घर में ही बना सकते हैं, बहुत ही easy और असान तरीक्डेसे आप घर में काजू कतली बना सकते हैं, इसके लिए क्या करना है, मपसी लो मपसी है कि सबसे बह casino कि एक किलो अच्छी k्वालिटि के साफ काजु लो टेकिक बड़ी, बड़ी हवले, और उस और मिखसी में डाल के पीस लो इसकी गारीवज बन जाएं और इसमें आपने 100 ग्राम का दूद डाल देना है, इससे ओची से रह मेंट हो जाएगा, वो ग्रेइग आपने निकाल लेनी है, उसके बाद क्या करना है कि मावा जो घर में तयार होता है, इसके दो किलो दूद का आपने इसको गाड़ा करके बिलकुल गाड़ा करके उसको ग चीनी की चाशनी, इसमें चीनी आपने ऐसे नहीं डालनी है, आपने उसको थावकले बना लेनी है, उसके बाद आपने इसको मिला देना है, और गरम करते रहना है, हलकी जब गरम हो जाएगा और आप देखेंगे कि इसमें मावा, काजू, पिकतली, गरेवी और ये सब में अच्छी द्रहां मिलागे एक दिर लग देना है जब यह सूंखने लगी तो इसके उपढ़ आपने चांदी कम हुड़ें जा देका हो उसके लगा देना आं पूंटक देना है इसके पीसिस करने हैं इसके चौरस-चौरस पीसिस करके इसको रख देना है तो आपकी काजु ते लिए तियार है ठंडी करके आप खा सकते हैं थेंक्यू एमर